जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। आज दिवाली का फेस्टिवल है, भगवान से दुआ करता हूं आपके घर में दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की हो, लक्ष्मी का भंडार हो, आप सब स्वस्थ रहें और मस्त रहें। आज शाम को हम आपके लिए बेहतरीन दस पिक लेके आ रहे हैं, वो मैं शाम को जब क्लास में आऊँगा आप लोगों को दूंगा। दस बेहतरीन ऐसे स्टॉक हैं जिनके ऊपर आप दिवाली के अवसर पर दिवाली के अवसर पर बाइंग कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो को बना सकते हैं। ऐसे बेहतरीन स्टॉक हैं जो फंडामेंटली और टेक्निकली दोनों साइड में मजबूत हैं, जो अपने सही वैल्यूएशन पे आ रखे हैं। अगर आप बाई करते हैं तो आने वाले टाइम के अंदर आपकी वेल्थ क्रिएट हो सकती है। आने वाले फ्यूचर में आप बहुत बड़ा पैसे को इकट्ठा कर सकते हैं। अच्छा रिटर्न देने की कैपेसिटी रखता है वो स्टॉक। तो शाम को जब मैं लाइव आऊँगा तो आपको हंड्रेड परसेंट दूंगा और लाइव में मैं पाँच स्टॉक दूंगा और पाँच स्टॉक का मैं वीडियो आपके लिए डाल दूंगा शाम को। तो जाइएगा, मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन उनको लीजिएगा, आपको प्रॉफिट होगा, ये मेरा वादा है। कैसे बाई करना है, बाई ऑन डिप क्या होता है, राइज ऑन सेल क्या होता है, इन सब पे डिस्कशन करेंगे आज शाम को। आज क्लास में भी जल्दी हो सकती है, जल्दी आइएगा, जल्दी फिनिश कर देंगे जिससे आप दिवाली का एंजॉय कर सकें, या फिर लेट नाइट करेंगे जिससे आप दिवाली का एंजॉय कर सकें। देखते हैं कहाँ पे सूटेबल होती है, जैसा आप लोग चाहेंगे, जैसा इस इस वीडियो में कमेंट करेंगे उसी के ध्यान में रखते हुए हम क्लास लेंगे। अभी बात कर लेते हैं Naturalgas और क्रूड के ऊपर कहाँ Technical बेस्ट लेवल बनते हैं। अगर अभी तक आप हमारे WhatsApp Channel से नहीं जुड़े हैं तो व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पर आ रहे होंगे, हाई करके लिखिएगा, हमारी तरफ से आपको रिप्लाई हंड्रेड परसेंट मिलेगा। आने वाले टाइम के अंदर हम फ्यूचर के ऊपर कैसे ट्रेडिंग करते हैं, क्रूड और Naturalgas के ऊपर कैसे शिफ्ट होते हैं, लाइव ट्रेड कैसे लिया जाता है, स्टॉप लॉस क्या होता है, एसएल क्या होता है, इन सब के ऊपर डेडिकेटेड वीडियो और साथ में लाइव ट्रेड करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि ट्रेडिंग के अंदर एंट्री लेने से पहले किन बातों का ध्यान रखा जाता है और एंट्री लेने के बाद किन बातों का ध्यान रखा जाता है। इन सब सारी इंपॉर्टेंट बातें अगर ये सारी सीखनी है आपको तो हाई करके लिखिएगा, हमारे ग्रुप से जुड़िएगा, हंड्रेड परसेंट बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ये मेरा वादा है। चलिए अब बात कर रहे हैं Naturalgas में बेस्ट Technical लेवल्स के बारे में, जिनके ऊपर आप लोगों को नज़र रखनी है, जिसके ऊपर आज ट्रेड करके आप दो पैसे कमा सकते हैं। तो पहले बात करते हैं Naturalgas के ऊपर क्या हो सकता है। तो Naturalgas के ऊपर सीधा सा सिनारियो है, जब तक ये 238.5 के ऊपर नहीं निकलता इसके ऊपर बाइंग का सिनारियो मत बनाइएगा। 238 के अगर ये ऊपर निकलता है तो बिंदास होकर आप इसके बाई कर सकते हैं, मगर स्ट्रेंथ को चेक करना मत भूलिएगा। स्ट्रेंथ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्ट्रेंथ को साथ लेके चलेंगे, सिस्टम के साथ लेके चलेंगे तो हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट होगा, ये आपके भाई का वादा है। ऊपर का टारगेट क्या होगा, ऊपर का जो आपका फर्स्ट टारगेट निकलता है वो निकलता है two forty one point seven. कितना निकलता है, two forty one point seven, ये आपका फर्स्ट टारगेट है। अगर 238.5 के ऊपर निकलता है तो बिंदास होकर प्रॉफिट को ट्रेल कीजिएगा। देखिए Naturalgas और क्रूड के ऊपर जो ट्रेडिंग होती है, नंबर ऑफ लॉट की साइज है वो बड़ी है, इसकी वजह से मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ इसको ट्रेड को लेके छोड़ना नहीं है, ट्रेल करना है। जब आप ट्रेल करेंगे तो क्या होगा, पूरा प्रॉफिट लेके निकलेंगे और आपका टारगेट बनता है 241.7। चलिए ये बात थी Naturalgas के ऊपर अप साइड की। अब बात करते हैं डाउन साइड की। डाउन साइड में सिनारियो में कहाँ ट्रेड बनता है। अगर डाउन साइड का सिनारियो बनता है तो सीधी सी कहानी, जब ये 35 के नीचे 235 के नीचे अगर ये ट्रेड करता है तो डाउन साइड का सिनारियो बनता है। आपका फर्स्ट टारगेट रहता है वो रहता है 232.9। कितना रहता है? 232.9। ये जो लेवल है ये वीकली लेवल है और मार्केट अगर यहाँ तक आया तो यहाँ तक आएगा, ये मेरा वादा है आपसे, तो ध्यान रखिएगा। अगर नीचे यहाँ पे कैंडल बननी शुरू हो जाती है, सिस्टम पे ए बनता है और यहाँ पे क्रॉसओवर होता है, स्ट्रेंथ को चेक कीजिएगा, सिस्टम को साथ लेके जाइएगा और यहाँ पे आपका फर्स्ट टारगेट रहता है। उसके बाद भी अगर गिरावट कंटिन्यू रहती है, आज मुझे थोड़ा ट्रेडिंग के आसार कम लग रहे हैं क्योंकि फेस्टिवल सीजन है और यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि बड़ा मूवमेंट आएगा। फिर भी अगर बड़ा मूवमेंट आता है तो नेक्स्ट जो टारगेट बनता है वो बनता है 225 का, तो इसको नोट कर लीजिएगा। ये पूरी कहानी थी Naturalgas के ऊपर। अब बात करते हैं सर क्रूड के ऊपर कहाँ पे क्या हो सकता है, उसके ऊपर भी बात करना जरूरी है। देखिए क्रूड के ऊपर एक मोमेंटम आया थोड़ी देर पहले ही, आप लोगों ने किया या नहीं किया मुझे नहीं पता, बट अभी आके किस बात पर ध्यान रखना है वो नोट कर लीजिएगा। सबसे पहली बात, साइडवेज कहाँ से कहाँ तक है, इसका साइडवेज का सिनेरियो है वो है 5807, 5807 से लेकर 833। ये जो रेंज है, ये जो रेंज है आपको नजर आ रही है 5807 से लेकर 5833 के बीच में। यहाँ पे अगर क्रूड रहता है तो बिंदास रहिएगा, ट्रेडिंग मत कीजिए, जैसा सिनेरियो यहाँ पे आपको नजर आ रहा है। अगर इस रेंज के बीच में आता है ट्रेडिंग मत कीजिएगा, दीपक जला लीजिएगा, रोशनी कीजिएगा, रोशनी करने से भी माता लक्ष्मी आती है, ये मेरा मानना है। चलिए अब नीचे का ट्रेड कब बनता है, जब ये कहाँ ट्रेड करने लग जाए, कम से कम इसको ट्रेडिंग जो नीचे ट्रेडिंग बनती है वापस यहाँ से टच हो गई, याद रखिएगा मैं जो वर्ड बोल रहा हूँ उनको ध्यान दीजिएगा। पहले मार्केट कहाँ टच होना चाहिए, यहाँ पूरा ऊपर जाए, यहाँ ऊपर जाने के बाद यहाँ टच हो, इस रेड लाइन को टच हो, टच होने के बाद रिजेक्शन आए, रिजेक्शन आने के बाद जब यहाँ ये प्रॉपर कैंडल बनती है, किसके नीचे, 5807 के नीचे प्रॉपर कैंडल बनती है, तब आप सिस्टम को साथ लेकर यहाँ पर ट्रेड कीजिएगा। आपका पहला टारगेट रहता है वो रहता है 5764 का, आपका सेकंड टारगेट रहता है 5725 का। ये था नीचे का सिनारियो। उसके बाद भी गिरावट कंटिन्यू रहती है तो आपका अगला टारगेट रहता है वो रहता है 5697 का। चलिए ये नीचे के सिनारियो थे, मैंने बता दिए हैं। अब बात कर लेते हैं ऊपर का सिनारियो कब बनता है। जब ये 5833 के ऊपर ट्रेड करता है तो आपका ऊपर का सिनारियो बनता है, मगर इस रेड लाइन जो आपको नजर आ रही है, यहाँ पे जो आपको रेड लाइन नजर आ रही है, इसके ऊपर प्रॉपर कैंडल बननी चाहिए, यहाँ पे वी प्रॉपर बनना चाहिए, क्रॉस ओवर होना चाहिए, यहाँ पे डॉट आना चाहिए। ये सब सिनारियो अगर बन जाते हैं तो आप ऊपर का ट्रेड ले सकते हैं। ऊपर का ट्रेड आप जब लेते हैं तो आपका जो फर्स्ट टारगेट रहता है वो रहता है 5870 का, 5870 का आपका सेकंड टारगेट रहता है वो रहता है 5900 का। ऊपर वाला जो टारगेट है वो जीरो लेवल है, तो इसको नजर रखिएगा। ये वीकली लेवल आपको अगर तोड़ के जाएगा तो वीकली लेवल तक जाने की इसकी उम्मीद मुझे लगती है। स्ट्रेंथ के साथ जाना चाहिए, ये जरूरी है। ऊपर का वीकली लेवल है वो है five thousand nine hundred thirty three का। नीचे का लेवल है वो भी है आपका five thousand eight hundred thirty three और ऊपर का लेवल है five thousand nine hundred thirty three. सौ पॉइंट की ये रेंज है। कोशिश कीजिएगा पूरी कैच करने की। मार्केट थोड़ा सा नीचे ऊपर नीचे ऊपर होता जाता है क्योंकि मार्केट हमेशा वेव्स थ्योरी पे काम करता है। तो इन बातों का ध्यान दीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट फायदा होगा, ये आपके भाई का वादा है। और कोई भी दिक्कत हो, परेशानी हो तो मुझे एक बार आप मैसेज डालिएगा, आपका भाई लेट ही सही रिप्लाई पक्का देगा, ये आपसे मैं प्रॉमिस करता हूँ। जाने से पहले बात कर लेते हैं गोल्ड के ऊपर कहाँ क्या हो सकता है। तो गोल्ड के ऊपर सीधा सा सिनारियो कल भी मैंने आप लोगों को बताया था, आज फिर से रिपीट कर देता हूँ। शायद आप लोगों ने ट्रेड लिया होगा तो ठीक है, नहीं तो ये है लेवल का जादू जो आप लोगों के सामने है। देखिए लेवल कहाँ से कहाँ मार्केट ने कहाँ सपोर्ट लिया और कहाँ पे क्या हुआ। अब बात करते हैं सर कहाँ पे क्या हो सकता है। अगर ये seventy nine thousand four hundred ten के नीचे यहाँ पर ट्रेड करने लग जाता है तो आपका टारगेट रहता है वो रहता है seventy nine thousand two hundred fifty, ये आपका फर्स्ट टारगेट रहता है। ऊपर का सिनारियो कब बनता है? ऊपर अगर ये seventy nine thousand six hundred के ऊपर, seventy nine thousand six hundred के ऊपर अगर ट्रेड करता है तो आपका फर्स्ट टारगेट रहता है वो रहता है seventy nine thousand seven hundred seventeen और सेकंड टारगेट रहता है वो रहता है seventy nine thousand seven hundred fifty. ये दो टारगेट ऊपर के हैं, नोट कर लीजिएगा, पक्का फायदा होगा, ये मेरा वादा है। दोस्तों अगर आप यहाँ तक रुके हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। व्हाट्सअप कीजिएगा, रिप्लाई मेरे तरफ से मिलेगा, ये मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ। अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, शाम को क्लास में आइएगा जिससे जो बेहतरीन स्टॉक मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ उसका आप फायदा उठा सकें। चलिए दोस्तों शाम को मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्णा।